हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूध आपका स्वागत है हमारे चैनल में महिंद्र बाहु बली बनकर जहां टॉलिवुड के सुपरस्टार ने हर किसी काथ दिल जीता वही अपसाहों के जरीए वो धमाका करने के लिए भी त्यार बैठे हैं हाली में जब संद का चेलर सामने आया तो आपने भी यही सोचा होगा कि एक बार फिर प्रभास वॉक्स ओफिस पर छाने वाले हैं शद्धा के साथ उन्होंने पहली बार काम किया है लेकिन फिर भी दोनों की केमिस्ट्री देखने लायक है अक्शन, ग्राफिक्स, डायलोक्स भी कमाल के हैं वही कासी समय से ऐसी खबरे आ रही थी कि 250 करोड के बजट में बनी इस फिल्म में काम करने के लिए प्रभास ने काफी मोटी रकम ली है किसी ने कहा कि उन्होंने 100 करोड रुपे फिस के तौर पर ली है तो किसी ने कहा कि बाहु बली के बाद उन्होंने अपनी फिस काफी बढ़ा दी है लेकिन अब फाइनली प्रभास ने खुद ही खुलासा कर दिया है कि उन्होंने इस फिल्म के लिए कितनी फीस ली अब आप जानती हैं कि आज कर प्रभास और श्रधा अपनी फिल्म का प्रोमोशन करने में लगे हुए हैं वही हाली में प्रभास ने एक इंटर्व्यू के दुरान कहा कि बाहु बली ने काफी उंचा स्थर बना लिया था लेकिन साहू का बजट 250 परोड रुपे था इसलिए मुझे पता था कि मैं इस फिल्म के लिए जादा फीस नहीं ले सकता इसलिए मैं अपनी फीस में 20 फिस्ती कीको टौती की इसके बाद फिल्म थोड़ा और उंचे स्थर पर गई और मेरे दोस्त मुझे जादा फीस देने के लिए प्यार थे लेकिन मैं उनका पैसा नहीं ले सकता था खास कर ये जानकर कि वो नहीं जानते कि ये फिल्म कितना कमा पाईगी इसके वावजू दुनों ने इसे काफी कुछ दिया है तो अब आप समझे गए होंगे कि प्रभास ने इस फिल्म के लिए अपनी सीज भढ़ाने के बजाए घटाई है आपको बता दें इस फिल्म को सुजीत रेडी ने डारेक्ट किया है श्रद्धा प्रभास के लावा फिल्म में आपको चंकी पांडे जैकी श्रॉफ, नील नितिन मुकेश जैसे कई स्टार्ज में पॉट्र ट्रोल में नज़राएंगे और ये फिल्म 30 अगस्त के मौके पर हिंदी के अलावा तेलगू और तमी में भी रिलीज होगी वैसे आपने फिल्म का ट्रेलर देखा है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कितने करोड का कारुबार कर पाई की